हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. तो आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, गर्मियाँ शुरू हो गई हैं और हर कोई फ्रिज का पानी पीना पसंद करता है, क्योंकि मटके का पानी इतना ठंडा नहीं रहता है। तो फ्रेंड, आज मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक बताऊंगी जिससे कि मटके का पानी फ्रिज की तरह ठंडा रहेगा। तो मैं आज इस वीडियो में बताऊंगी कि आप मटके का पानी फ्रिज की तरह कैसे Thanda Karen और वो सारी गर्मियाँ कैसे ठंडा रहेगा। तो आपको वीडियो को पूरा पूरा देखना पड़ेगा, तभी आपको सारे टिप्स समझ में आएंगे। और वीडियो ज़रा सी भी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो फ्रेंड, बाज़ार से जब कभी हम नया मटका ख़रीदने जाते हैं तो हर किसी को ये पता नहीं होता कि हम किस तरह से मटका ख़रीदें, कौन सा अच्छा रहेगा। तो आज मैं इस वीडियो में बताऊंगी कि आप किस तरह से मटका ख़रीदें। तो जैसे कि हम बाज़ार जाते हैं और मटका देखते हैं तो सबसे पहले आपको उसे इस तरह से बजा कर के देखना है। उसमें से अगर खन्न खन्न की आवाज़ आती है तो वो मटका सही है, यानी कि कहीं से चिटका हुआ नहीं है और उसका पानी ठंडा रहेगा और वो बहुत ही अच्छे से पका हुआ है, यानी कि वो जल्दी नहीं फूटेगा। आपने देखा होगा कि कोई कोई मटका बहुत ही जल्दी फूट जाते हैं और चिटक जाते हैं, जिससे कि हम फेंक देते हैं, उस मटके को दोबारा यूज नहीं करते हैं। तो आप इस तरह से बजा कर के देख लीजिएगा और लेते समय आप इसे अच्छे से चेक कर लीजिएगा कि ये चिटका तो नहीं है। तो ये सब देख करके आपको मटका ख़रीदना। तो सबसे पहले बाज़ार से मटके को ला करके हमें इसे अच्छे से धुलना है साफ पानी से, क्योंकि आपने देखा होगा कि इसके अंदर बहुत ही मिट्टी रहती है और राख रहती है, तो इसे धुलने से वो सारी निकल जाती है। तो आप चार पांच बार अच्छे से साफ पानी से इसे धुल लीजिएगा ताकि ये अंदर बाहर से ठीक तरह से साफ हो जाए। तो ये देखिए, इस तरह से आपको धुलना है, ये देख सकते हैं फ्रेंड। और फ्रेंड, लाइक ज़रूर कीजिएगा, आपके एक लाइक करने से मुझे बहुत ही खुशी होती है। और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा ताकि हर कोई इस वीडियो का लाभ ले सके। तो देखिए, मैंने चार पांच बार साफ पानी से मटके को अच्छे से धुल लिया है। और एक बात का आपको ध्यान रखना है कि कभी भी मटके को हाथ डाल करके नहीं धुलना है। इससे क्या होगा कि मटके का पानी ठंडा नहीं होगा और कभी-कभी मटके में से बदबू भी आने लगती है। तो आपको नए मटके को हाथ डालकर बिल्कुल भी नहीं धुलना है, ये हमारी दादी नानी लोग बताती थी, इसलिए हम कभी भी मटके को अंदर हाथ डाल करके नहीं धुलते हैं, पानी से खंगाल देते हैं छः सात बार ठीक तरह से, ताकि उसमें जितनी भी मिट्टी हो या राख हो वो सारी निकल जाए। तो ये देखिए मटके को बढ़िया से धुल लिया है। इसके बाद अब हम इसमें पानी भरेंगे। तो फ्रेंड पानी आप इसमें भर दीजिएगा और तीन चार दिन तक आपको पानी को बदलते रहना है। इसके पानी को पीना नहीं है, क्योंकि दो तीन दिन तक नए मटके का पानी अच्छा नहीं लगता है पीने में, आपको गले में खराश भी हो सकती है। तो आप नए मटके का पानी दो तीन दिन बिल्कुल भी ना पिएँ, या तो इसके पानी को पेड़ों में डाल दें, जिससे कि पेड़ों को भी ठंडक मिलेगी।
तो इसके पानी को आप दो तीन दिन तक ना पिएँ, नए मटके का पानी इसे पलटाते रहे करें, जिससे कि इसके अंदर की जो भी राख होती है वो सारी निकल जाएगी।
तो आप दो तीन दिन तक ऐसा करते रहें, इसके बाद आप मटके का पानी पी सकते हैं।
इसे दो से तीन दिन तक करें, फिर नए मटके का पानी आप बढ़िया से पी सकते हैं।
तो ये देखिए मटके को भर दिया है। इसके बाद हम स्टैंड पे रखते हैं जब इस तरह से मटके को, तो आपने देखा होगा कि मटके में से पानी जो है कि रिसने लगता है और वो नीचे ज़मीन पर गिरता है। तो ज़मीन में गिरने से वो बहता है और हमें बार-बार मटके का पानी पोंछना पड़ता है। तो यहाँ पे आपको एक काम करना है जिससे कि आपको बार-बार पानी पोंछना ना पड़े। तो आपको कोई बर्तन या कोई मग्गा लेना है और इस स्टैंड के नीचे आप इस तरह से रख दीजिएगा, जिससे कि जितना पानी मटके में से चुएगा तो वो इसी में गिरता जाएगा और जब ये भर जाए तो आप इसके पानी को फेंक दीजिएगा। तो इस तरह से आप इसके नीचे कोई बर्तन या मग्गा रख दीजिएगा, जैसे कि मैं इस वीडियो में दिखा रही हूँ फ्रेंड। ये देखिए, अब बात करते हैं कि मटके के पानी को कैसे Thanda Karen, वो भी फ्रिज की तरह, जिससे कि सारी गर्मी जो है कि ठंडा रहे मटके का पानी। तो आपको यहाँ पे लेनी है तौलिया। तौलिया आपको मोटी वाली लेनी है और उसे गीला कर लेना है। तौलिया की जगह आप कोई पुराना स्वेटर भी यूज कर सकते हैं। आप एक बात का ध्यान रखें, आपको कपड़ा जो भी कपड़ा लें आप वो मोटा होना चाहिए। तौलिया लेने से क्या होता है कि ये जल्दी से सूखेगी नहीं। और इस तरह से आप मटके में लपेट दीजिएगा तौलिया को। ये देखिए फ्रेंड, तो मैं यहाँ पे बता रही हूँ आप ठीक तरह से लपेड़े। तो ये देखिए इस तरह से आपको लपेटना है। इससे फ्रेंड क्या होगा कि मटके का पानी ठंडा रहेगा, वो भी फ्रिज की तरह, और आपको पीने में भी बहुत ही अच्छा पानी लगेगा। और जब ये तौलिया सूख जाए तो आप इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसे गीला कर दीजिएगा, जिससे कि ये तौलिया गीली रहे और मटके का पानी ठंडाता रहे।
और आपको मटके को जहाँ पे हवा आती हो खुले में रखना है, रूम में नहीं रखना है। अगर आप मटके को बाहर रखेंगे तो उसमें हवा हवा लगेगी, जिससे क्या होगा कि मटके का पानी फ्रिज की तरह ठंडा रहेगा। तो आप इस तरह से मटके के पानी को ठंडा कर सकते हैं और आप देखेंगे कि मटके का पानी बहुत ही ठंडा है। आप एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि हर महिलाएँ किस किस तरह से अपने मटके का पानी ठंडा करते हैं, तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। और आप इस वीडियो को किस गांव किस शहर से देख रही हैं ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। और आज की वीडियो आपको कैसी लगी ये भी ज़रूर बताएं। कल फिर मिलेंगे एक अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।